हेलो नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है कपिल और स्वागत है आप सभी का 4apki Success में। फ्रेंड्स, इस वीडियो में अभी हम लोग देखने वाले हैं प्रमुख वचन एवं नारे से संबंधित प्रतियोगी परीक्षा में पूछे जाने वाले टॉप 25 क्वेश्चंस को। आप कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि इनमें से कितने क्वेश्चंस का आंसर आप सही दे पाए हैं, ठीक है। और साथ ही आप इस वीडियो का फ्री PDF फाइल भी डाउनलोड कर सकते हैं, जिसका लिंक इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, या तो फिर आप मेरा टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करके वहां से भी फ्री में आसानी से PDF फाइल डाउनलोड कर सकते हैं। टेलीग्राम ग्रुप ज्वाइन करने का लिंक भी इसी वीडियो के डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है, ठीक है। तो चलिए अब क्वेश्चन की ओर बढ़ते हैं। और पहला क्वेश्चन है, स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, यह किसका नारा था? देखिए, ये कई बार एग्जाम में पूछा जा चुका है और अभी भी पूछा जाता है। तो स्वराज मेरा जन्मसिद्ध अधिकार है और मैं इसे लेकर रहूंगा, यह नारा दिया था लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक ने 1890 ईस्वी में। तो इसका आंसर होगा option number D, Lokmanya Tilak, ठीक है। इन्हें भारतीय शांति के जनक के रूप में भी जाना जाता है। इन्होंने राष्ट्रीय आंदोलन के समय दो प्रमुख समाचार पत्रों की स्थापना की थी, एक तो था केसरी और दूसरा था मराठा, ठीक है। तो यहाँ से भी क्वेश्चन पूछा जाता है कि केसरी के संपादक कौन थे, तो लोकमान्य बाल गंगाधर तिलक थे, या तो फिर मराठा के भी संपादक लोकमान्य तिलक ही थे, ओके। इन्होंने मांडला जेल से एक बहुत ही प्रसिद्ध पुस्तक लिखी थी, वह पुस्तक है गीता रहस्य। तो आप इसे भी याद रखिएगा, यह भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है। अगला प्रश्न है, इंकलाब जिंदाबाद का नारा किसने दिया था? तो इंकलाब जिंदाबाद का नारा दिया था भगत सिंह ने उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में। तो इसका आंसर होगा option number C, Bhagat Singh. Question number three, करो या मरो का नारा किसने दिया? बहुत ही सिंपल है। तो करो या मरो, डू और डाई का नारा दिया था महात्मा गांधी ने 1942 ईस्वी में भारत छोड़ो आंदोलन के समय, ठीक है। तो इसका आंसर होगा option number C, Mahatma Gandhi ने दिया था। इसी आंदोलन में एक और नारा दिया था उन्होंने, अंग्रेजों भारत छोड़ो, ठीक है, 1942 ईस्वी में ही। तो यह भी नारा पूछा जाता है कि किसने दिया था, तो महात्मा गांधी ने दिया था। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हे राम का नारा दिया था, तो यह दिया था महात्मा गांधी ने ही। तो इसका आंसर ऑप्शन नंबर ए। जब नाथूराम गोडसे ने 30 जनवरी 1948 को महात्मा गांधी को गोली मारी थी, तो उस समय उनके मुख से निकले अंतिम शब्द थे हे राम, ठीक है। क्वेश्चन नंबर फाइव, मरो नहीं मारो का नारा किसने दिया था? तो यह भी बहुत ही प्रसिद्ध नारा है। तो यह नारा 1942 ईस्वी में ही भारत छोड़ो आंदोलन के समय दिया गया था लाल बहादुर शास्त्री के द्वारा, ठीक है। लाल बहादुर शास्त्री के द्वारा यह नारा दिया गया था। यह नारा करो या मरो का ही एक रूप था। क्वेश्चन नंबर सिक्स, जय जवान जय किसान का नारा दिया था। तो जय जवान जय किसान, ठीक है, जय जवान जय किसान का नारा भारत के पूर्व प्रधानमंत्री लाल बहादुर शास्त्री ने 1965 ईस्वी में भारत और पाकिस्तान के बीच चल रहे युद्ध के समय बॉर्डर पर लड़ रहे जवानों तथा देश के किसानों का मनोबल बढ़ाने के लिए यह नारा दिया था। तो इसका आंसर है option number A, Lal Bahadur Shastri.
क्वेश्चन नंबर सेवन, जय जवान जय किसान जय विज्ञान किसका नारा है? देखिए पिछला जो क्वेश्चन था उसमें पूछा गया था जय जवान जय किसान किसका नारा है, ठीक है, तो वह तो लाल बहादुर शास्त्री का है, लेकिन अगर साथ में जोड़ दिया जाए जय विज्ञान तो यह नारा जो दिया था यह भारत के पूर्व प्रधानमंत्री अटल बिहारी वाजपेयी के दिया के द्वारा दिया गया था। तो इसका जो आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, ठीक है, अटल बिहारी वाजपेयी के, के द्वारा जय जवान जय किसान जय विज्ञान का नारा दिया गया था। और अगर जय जवान जय किसान सिर्फ रहता तो लाल बहादुर शास्त्री के द्वारा दिया गया था। क्वेश्चन नंबर एट, दिल्ली चलो नारा किसने दिया? तो यह नारा दिया था सुभाष चंद्र बोस, ठीक है। दिल्ली चलो का नारा सुभाष चंद्र बोस ने वर्ष 1942 में आज़ाद हिंद फौज को दिया था। आज़ाद हिंद फौज को इंडियन नेशनल आर्मी के नाम से भी जाना जाता था, जिसे जापान की सहायता से मिलकर संगठित किया गया था। इनका मानना था कि ब्रिटिश सरकार खुद से कभी भी भारत को आज़ाद नहीं करेगी, इसके लिए ब्रिटिश सरकार से विद्रोह करके आ, मतलब आ, लड़ना पड़ेगा। इसी कारण उन्होंने लगभग 40 से पचास हजार सैनिकों वाली आज़ाद हिंद फौज का नेतृत्व किया तथा ब्रिटिश सरकार को भारत से निकाल बाहर करने के उद्देश्य से दिल्ली चलो का नारा दिया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर नाइन, यह नारा किसने दिया कि तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा? यह भी नारा बहुत ही ज़्यादा फेमस है, ये आपको पहले से पता होगा। तो यह नारा दिया था सुभाष चंद्र बोस ने ही, ठीक है। तुम मुझे खून दो मैं तुम्हें आज़ादी दूंगा का नारा दिया था सुभाष चंद्र बोस ने, और दिल्ली चलो का नारा भी दिया है इन्होंने ही। क्वेश्चन नंबर टेन, जय हिंद का जय हिंद किसका नारा है? तो यह भी जो नारा है यह भी नारा दिया गया था नेताजी सुभाष चंद्र बोस के ही द्वारा, तो इसका भी आंसर है option number A. Question number eleven, आराम हराम है का नारा किसने दिया था? तो आराम हराम है भारत के प्रथम प्रधानमंत्री पंडित जवाहरलाल नेहरू ने भारत के युवाओं को योग्य बनाने तथा उसमें उनमें परिश्रम की भावना भरने के उद्देश्य से यह नारा दिया था, ठीक है। तो आराम हराम है का नारा किसने दिया था? पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। क्वेश्चन नंबर ट्वेल्व, संपूर्ण क्रांति का नारा किसने दिया? तो देखिए संपूर्ण क्रांति की जो नारा दिया था वह दिया था लोकमान्य जयप्रकाश नारायण ने। तो इसका आंसर है option number C, Jayaprakash Narayan. यह एक प्रकार का आंदोलन था जो कि भारत की पहली महिला प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी के खिलाफ 1975 ईस्वी में चलाया गया था। इस क्रांति का लक्ष्य इंदिरा सरकार को उखाड़ फेंकना था। उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी में उन्हें मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया था। तो यह भी अगर क्वेश्चन पूछ लिया जाए कि जयप्रकाश नारायण को कब भारत रत्न से सम्मानित किया गया था, तो उन्नीस सौ अंठानवे ईस्वी में उन्हें मरणोपरांत भारत रत्न से सम्मानित किया गया था, ठीक है। क्वेश्चन नंबर थर्टीन, कर मत दो का नारा किसने दिया था? तो यह नारा दिया था सरदार वल्लभ भाई पटेल ने। तो इसका आंसर है option number B. Question number fourteen, Simon commission वापस जाओ का नारा किसने दिया?
तो यह नारा दिया था लाला लाजपत राय ने, ठीक है। 1927 ईस्वी में साइमन कमीशन भारत आया, जिसके अध्यक्ष थे sir John Simon. Simon commission Bharat के संविधान में किए जाने वाले सुधारों के अध्ययन के लिए आया था, जिसे भारतीयों के हित में न मानते हुए साइमन कमीशन वापस जाओ के नारे लगाए जाने लगे, ठीक है। साइमन कमीशन गो बैक, यह नारा सर्वप्रथम लाला लाजपत राय ने दिया था। इसी विरोध में लाहौर में लाठी की गहरी चोट के कारण लाला लाजपत राय की दिसंबर 1928 में मृत्यु हो गई थी। क्वेश्चन नंबर 15, किसने कहा था मेरी पीठ पर किया जाने वाला प्रहार ब्रिटिश साम्राज्य के ताबूत में एक किल सिद्ध होगी? तो यह भी जो नारा है, यह नारा भी दिया गया था लाला लाजपत राय के, के ही द्वारा, ठीक है। तो इसका आंसर होगा option number A. Question number 16, मुसलमान मूर्ख थे जो उन्होंने सुरक्षा की मांग की, और हिंदू उनसे भी मूर्ख थे जो उन्होंने उस मांग को ठुकरा दिया। यह कथन किसका है? तो यह कथन है भारत के प्रथम शिक्षा मंत्री मौलाना अबुल कलाम आजाद का, ठीक है। तो इसका आंसर होगा option number C. Question number 17, who lives if India dies? तो यह कहा था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। इसका आंसर है option number C. Question number 18, वेदों की ओर लौटो का नारा किसने दिया? तो वेदों की ओर लौटो का नारा दिया था स्वामी दयानंद सरस्वती ने, ठीक है। स्वामी दयानंद सरस्वती ने यह नारा दिया था। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर डी। वे वेदों को सत्य मानते थे। उन्होंने 1875 ईस्वी में बंबई में आर्य समाज की स्थापना की थी। तो यह भी एग्जाम में क्वेश्चन कई बार पूछा जाता है कि आर्य समाज के संस्थापक कौन थे, तो स्वामी दयानंद सरस्वती थे। कब किया था उन्होंने स्थापना? 1875 ईस्वी में, ठीक है। कहाँ पे? बंबई में। उनके द्वारा लिखी गई एक बहुत ही प्रसिद्ध ग्रंथ है, वह है सत्यार्थ प्रकाश। तो यह भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका ऑलरेडी कि सत्यार्थ प्रकाश के लेखक कौन हैं, तो वह हैं स्वामी दयानंद सरस्वती। नेक्स्ट क्वेश्चन है, सरफरोशी की तमन्ना अब हमारे दिल में है, देखना है जोर कितना बाजुए कातिल में है, का नारा किसने दिया था? तो यह नारा दिया था राम प्रसाद बिस्मिल ने, ठीक है। तो इसका आंसर होगा option number B. Next question, सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा किसने लिखा? तो सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा आ, इसे लिखा था मोहम्मद इकबाल ने। इसका आंसर है ऑप्शन नंबर ए। और यह एक मतलब कि गजल है, ठीक है। सारे जहां से अच्छा हिंदुस्तान हमारा यह एक गजल है और इस प्रसिद्ध गजल को लिखा था किसने? शायर मोहम्मद इकबाल ने। कब? 1905 ईस्वी में। और इस गजल को सुरबद्ध यानी कि कंपोज्ड किया था सितार वादक पंडित रविशंकर ने। अगला प्रश्न है, विजय विश्व तिरंगा प्यारा किसने लिखा? तो विजय विश्व तिरंगा प्यारा के जो लेखक हैं वह लिखे थे श्यामलाल गुप्त पार्षद। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर ए, यह भारत का झंडा गीत है, ठीक है, विजय विश्व तिरंगा प्यारा। तो यह भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कि भारत का झंडा गीत कौन सा है, तो विजय विश्व तिरंगा प्यारा है। अगला प्रश्न है, वंदे मातरम का नारा किसने दिया?
तो वंदे मातरम का जो नारा दिया था वह दिया था बंकिम चंद्र चटर्जी। ठीक है, बंकिम चंद्र चटर्जी या बंकिम चंद्र चट्टोपाध्याय कहीं कहीं लिखा हुआ मिलेगा आपको। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर डी। यह सिर्फ नारा ही नहीं बल्कि यह भारत का राष्ट्रीय गीत भी है। इसे बंकिम चंद्र चटर्जी द्वारा लिखी गई पुस्तक आनंद मठ से लिया गया है। ठीक है, कहाँ से? आनंद मठ से लिया गया है। तो यह कई बार क्वेश्चन पूछा जा चुका है कि वंदे मातरम कहाँ से लिया गया है, तो बंकिम चंद्र की एक पुस्तक है, किताब है आनंद मठ, तो वहीं से लिया गया है। ठीक है, और इसे सर्वप्रथम इस गीत को कहाँ पे गाया गया था, यह भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जा चुका है। तो अठारह सौ छियानवे ईस्वी में भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के बारहवें अधिवेशन में कलकत्ता में गाया गया था। और इस गीत को गाने में कितना समय का समय लगता है, ठीक है, तो यह भी एग्जाम में क्वेश्चन पूछा जाता है कभी-कभी, तो पैंसठ सेकेंड का समय लगता है। अगला प्रश्न है, जन गण मन के रचयिता कौन है? तो इसके लेखक हैं रविंद्रनाथ टैगोर। ठीक है, इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर बी, रविंद्रनाथ टैगोर। और यह जो है जन गण मन, यह हमारा राष्ट्रीय गान है, भारत का राष्ट्रीय गान है। इसे सर्वप्रथम 27 दिसंबर 1911 को भारतीय राष्ट्रीय कांग्रेस के कलकत्ता अधिवेशन में गाया गया था। क्वेश्चन नंबर 24, मारो फिरंगी को का नारा किसका है? तो मारो फिरंगु, मारो फिरंगी को यह नारा जो दिया था मंगल पांडे ने दिया था अठारह सौ सत्तावन की क्रांति के समय। तो इसका आंसर होगा option number B, Mangal Pandey. Next question, पूर्ण स्वराज का नारा किसने दिया था? तो पूर्ण स्वराज का नारा दिया था पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। ठीक है, पंडित जवाहरलाल नेहरू ने। आ, कब? उन्नीस सौ उनतीस में कांग्रेस के लाहौर अधिवेशन में दिया था यह नारा। नेक्स्ट क्वेश्चन, जय जगत का नारा किसने दिया? तो जय जगत का नारा दिया था विनोबा भावे ने। अगला प्रश्न है, साम्राज्यवाद का नाश हो किसने कहा? तो साम्राज्यवाद मुर्दाबाद अर्थात साम्राज्यवाद का नाश हो का नारा जो दिया था भगत सिंह ने दिया था। ठीक है, उन्नीस सौ उनतीस ईस्वी में सेंट्रल असेंबली में बल फेंक, बम फेंकने के बाद यह नारा दिया था। तो इसका आंसर होगा ऑप्शन नंबर सी। अगला प्रश्न है और इस वीडियो का लास्ट प्रश्न है यह, और इस प्रश्न का उत्तर आपको देना है कमेंट बॉक्स में। ठीक है, तो इस प्रश्न का उत्तर आप हमें कमेंट बॉक्स में कमेंट करके बताइएगा कि भेड़, भेड़ की तरह पूरी ज़िंदगी जीने से कहीं बेहतर है शेर की तरह एक दिन जियो। ठीक है, ये आंसर आप मुझे कमेंट कमेंट बॉक्स में ज़रूर बताइएगा कि इसका आंसर क्या है। ठीक है, ये मैं आप लोगों के लिए छोड़ रहा हूँ। और अगर वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा अपने पढ़ने वाले दोस्तों के साथ। वीडियो देखने के लिए आप सभी को धन्यवाद।